हेलो फ्रेंड अभी ओनलाइन क्लासे में आपका स्वागत है यह आपके लिए मैं डे वेस्ट पजल लेका आया हूं जो एक्जाम आर्ट मार्च को है एक्जाम उनके लिए बहुत इंपोर्टेंट है एक मैंने डिरेक्शन वेस्ट पजल ठीक है यूट्यूब पर अपलोड कर कषा दिए जो पजल का लेवल है वह इसी का लेविल है है इसे हाट लेवल पिरी में नहीं पुझा जा रहा है एक मिन》 30 seconds में लगाई थी आप इसको 2 मिट में लगाने के कोई स्कारना ठीक है यह डियर्यक्सटे की स्पजल जो मैं डाली है उसका लिंग में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन डाल दूहां जो मैं यूट्यूब पर डाल लग है ठीक है आई यह स्पजल को देखते हैं और आपको कि टाइब की वीडियो चाहिए ठीक है मेरे comment box में comment कहिए मा आपको वीडियो प्रवाइट करा दूँगा देखिए इसमें क्या है 7% ने यह सारी instruction है कि 7% दे रखें विजिट 7 different resident on 7 different day of the same day starting from Monday ending of Saturday not necessary in the same order ठीक है यह एक तरह से पढ़ लो चाहिए एक वार फढ़ ठीक है मिन चीज जो है यहां से लिए तो देखें यहां से हम देखते हैं अगर मैं इस पजल की बात करूं यह देखें कि यहां पर यह पजल की बात करता हूं तो यह यह जई है लुए जी आ रखाए जी विजिट ए resident on thursday तो g visit है thursday में only two person visit between g and c तो g thursday में तो हम यहां लिखेंगे दो पोजिल बिटी बना विजिवज बना लिए जी thursday में ठीक है फिर बता रहा है only two person visit between g and c g and c के बीच में दो person है देखे only two person only two person visit between g and c g and c के बीच में दो person है तो g and c के बीच में दो person एक मैंने हैं आपाल लिए ठीक है और एक e है होगा ठीक है only four person visit between visit between c and e c and e के बीच में एक दो तीन चार ठीक है e है आएगा ठीक है एक दो तीन चार एक e no possibility बान के कर रहा हूँ फिर लिखा a visit immediately before e immediate पूछा है तो a immediate है e के तो a यहाँ पर visit करेगा ठीक है a इसमें यहाँ पर visit करेगा ठीक है फिर कहे गरा है as many people visit between e and d as there are between a and e जितने person a and e के बीच में उतने a और d के बीच में a e के बीच में कोई नहीं है तो d और e के बीच में तो d यहाँ पर आ जाएगा इस लाइन में कहा रहा है जितने person e और d के बीच में है या जितने person e और d के बीच में है इतने person a और e के बीच में होने चाहिए तो a और e के बीच में जो कोई नहीं है तो d और e के बीच में भी देखो यह same position आगी ऐसी इसमें करेंगे तो D यहाँ आजाएगा अब कहा रहा है इस line को पढ़िए इस line में क्या कहा रहा है B visit on 1 यह on है B visit on one of the day after G B D के वाद किसी भी place पर visit कर सकता है मगर वो Saturday में visit नहीं करेगा B visit on one of the days after G but not Saturday तो यहाँ पर तो कोई position नहीं तो यह गलत हो जाएगी तो B जब Saturday में long नहीं करेगा तो Friday में करेगा तो B यहाँ आजाएगा ठीक है एक person बचा है इसमें A हो गया B हो गया C हो गया D हो गया E हो गया तो F यहाँ आजाएगा ठीक है यह बजल आपकी solve होगी यह मुश्किल से मैंने आपको समझाई थी तो मुझे time लगा 2 मिट में मैंने तो 1 मिट 38 सेगंड में solve करी थी यह आराम से 2 मिट में आराम से यह बजल आपकी solve हो जाएगी I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो इस टाइब की और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर किलिक करें और आपको किस टाइब की वीडियो चाहिए मेरे comment box में comment करें मैं आपको वीडियो प्राइट करें Thank you